आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार असार है जबकि बीते दिन सत्र के दूसरे दिन सपा प्रमुक अखलेश यादव ने विधान सभा में कानुन विवस्था का मुद्धा उठाया उन्होंने कहा कि जीरो टॉलरेंस के बात करने वाली सरकार और कोई कल्पना नहीं कर सकता कि ये वही यूपी है जहां जीरो टॉलरेंस की बात हो रही है जबकि अखलेश यादव के हर सवाल का जवाब सीम ने विधान सभा में खड़े हो कर दिया तो हंगामे के आसार आज भी बने है हाला कि कल बिना हंगामे के सदन के कारेवाई काफे सफलता पूर्वक रही विपक्ष द्वारा कई सवाल किये गए वो इस्कूल की यूनिफॉर्म क्यों लेकर हो पुस्तकों के रेट को लेकर हो या फिर जो है कानून विवस्था को लेकर हो तमाम चीज़ों पे चर्चा हुई प्रश्ण उत्तर हुआ सवाल जवाब का दौर चला और विपक्ष के सवाल का जवाब पक्ष ने दिया कई एहन सवालों पे चर्चा हुई और कल यानिकी 26 मई को बजट पेश किया जाएगा कई चीज़ों पे ध्यान दिया जा सकता है इस बजट में और इस खबर पे हम आसा जदबाचीत के लिए समधाता नेतन जुड़ चुके हैं तीसरे दिन का आज सत्र होना है और आज विधायकों का पहुंचना जो है वो शुरू हो चुका है मुखबंतरी योग्या दिशनाद भी विधान सभा पहुच चुके हैं और अपने कारयले में बैठे हुए हैं और अपना काम वाम देख रहे हैं उसके अलावा कल बजट पेश होगा और इस बार की कारवाई के अगर बात करी जाए तो काफी पहले दिन का जो हंगामा हुआ था उसके बाद अगर कल के कारवाई की बात की जाए तो कल राजपाल के विभाशन पर चर्चा हो रही थी बारे में बताया है ये बताया कि उत्तर प्रदेश की जनता कैसे बहतर तरीके से उत्तर प्रदेश में अपना जीवन र्यापन कर रही है और अगले शचाह 기 실ंड की तरफ से भीते जिनों 미टिंग की इसमें उनसे शिकायत की गई थी कि जो अधिकारी हैं वह बात नहीं सु कि तया गया कि आथिकारी हैं वो बात नहीं सुनते हैं तो उन्हें जवाब दिया था कि आप डलाली बंद कर दिजे तो अथिकारी यो को हम सुधार देंगे इन今 है श्युत्र तीसरे दिन की कारवायी हुनी है suppliers और इन्हों को पता भी नहीं चलती जो कुशन आर है वो होगा सवाल जवाब लगबग विकास कारियों से जुड़े हुए और कौन-कौन से क्या-क्या काम हुए हैं उनको लेकर के चर्चाए होनी है इसके लावा कल बजट की तैयारी भी लगबग पूरी हो चेकी है कल बजट पेश किया जाएगा और देखना ही देने की बात जो है वो सरकार की तरस से कही गई है किसानों के लिए बैतर योजनाय शुरू की जाएंगी और अब तक प्रदेश का यह सबसे बड़ा बजट होगा और यह जाही से बात है कि हर बार जो की सरकार नया बजट पेश करती है वो पिछली बार से बढ़ा ही होता ह तो इस बार पी यह जो बजट आएगा वो पड़ा होगा जी नितन जिस सरह से मैनिफेस्टों में जो भी दावेवादे किये गए तो उनको पूरा करने की कोशिश भी कर रही है सरकार तो क्या उससे संबंदित भी इस बार का बजट देखने को मल सकता है आ देखे बिलकुल साब सरह पर इस बात कर दिकर किया गया है कि यह एक तमावेशी बजट है और कल यह बजट पेश किया जाएगा जिसमें महिलाओं के लिए युवाओं को प्रातिनका देने की बात जो है वो कही गई है इसके लाबहा किसानों के लिए भी सोचा संपाइगा है काफी कुछ इ हैं सरकार की तرف से इसके लावा ये भी बताए गया है कि रोजगार को लेकर राएफ़ार चौनाओ के नए रासथे और साधन खोलने के भी अब आए जारहे हैं कि कल जब सीधा थैया और बजट में क्या । रहे हो ओप धेश होटा है ओर सामने और अब देखना ही होगा कि आगे कैसे इस बजट पर असरकारत पहतर तरीके से काम करती है और बजट में क्या नहीं आता है जी इनितन बीते दिन सिक्षा के स्थर पर भी काफे चर्चा हुई वो फिर यूनिफॉर्म को लेकर हो या फिर महंगी होती सिक्षा को लेकर हो कुछ इसमें बदलाव होने की संभाव ना है क्योंकि सदन में उमुद्दा उठाया गया है कर दिक्र किया था कि लगभग सभी जिलों में वो जगाएं बनाई गई है जहां पर ग्यारा सु रुपए के पूरी किट मिलती है जिसमें बच्चों के दो यूनिफॉर्म और बाकी समान जो है वो मिलता है इसके लावा उन्होंने ये भी कहा कि पहले बच्चों को सिली सिलाई ड्रस दी जाती थी जो कहीं नाप में छोटी बड़ी हो जाती थी और इसी वज़े से अब बच्चों को खुद पैसे दे दिये जा रहे हैं ताकि वो पैसे के आधार पर अपने अपनी चॉइस के अनु के रूप में सवाल किया था कि क्वालिटी है उसी के आधार पर अदाम तै होता है और ग्यारा सो रुपए में दो जोडी कपड़ा और इसके लावा बाकी चीजें जिसमें जुता मोजा बैग ये सारी चीजें कैसे हो सकती है सरकार को इस पर एक विचार जमश करना चाहिए इसको बढ़ाना चाहिए लेकिन सरकार की तरफ से साफ़तार पर कली ही बोल दिया गया था कि अभी ये प्रक्रिया जो है वो चल रही है और चलती रहेगी अभी इसको बढ़ाने की लगवग जहां तक कोई उम्मीद एजी नहीं है जो बिलकुल बहुत बहुत शुक्रिया हमासे जुड़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए इस ख़बर पर हमासे समधातानेतिन कुमार जुड़े हुए थे रुक करते हैं अगली ख़बर की तरफ शासन की योजनाए धरातल पर किस तरह कारे कर रही है इसका नजारा राइबरेली की ग्राम पंचायत शिवली में देखने को मिला है जहां मनीश सैनी का परिवार बीते आठ साल से दूसरे की दीवार के सहारे तिरपाल के सहारे गुजर बसर करने को मजबूर है और उन्हें बताया कि वो आवास के लिए पिछले साथ सालों से दोड़ रहे हैं लेकिन उनकी समस्या सुनने वाला कोई नहीं है वही से मामले पर जब खंड विकास धिकारी मलक मसूद अक्तर से बात की गई तो उनका कहना था कि मामला संग्यान में नहीं था लेकिन अब चांच करा ली जाएगी और आखिर उनको अभी तक आवास क्यों नहीं मिला है और अगर आवास सूची में उनका नाम मौजूद है तो अलग-अलग सवाल उठ रहे हैं बारिश में, भीशड गर्मी में रहने को मजबूर हैं लोग में तरपाल लगा के आवास नहीं मिल पा रहा है और इतना भी नहीं है कि जानकारी नहीं हैं इन लोग जानकारी भी है, यह लोग सरकारी दफतरों के चक्र भी काट रही है लेकिन इसके बावजूर भी उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही है। लेकिन इसका कोई समधान नहीं हो पा रहा है। लेकिन इसका कोई सुनवाई नहीं हो जब इस मामले पर खंड विकास अधिकारी मलिक मसूद अक्तर से बात की गई तो उनका कहना है कि मामला संग्यान में नहीं था। लेकिन अब जाच कराई जाएगी। जब उनके संग्यान में ये मामला आ गया है तो अब जाच कराई जाएगी। और उसके बाद इन्हें आवास दिलाने की बात कही है। श्वासन दिया गया है खंड विकास अधिकारी द्वारा। तस्वीर में साफ तोर पे देखा जा सकता है। और पीड़ी तो द्वार ये बात भी बताई गई है कि धूप गर्मी से बारिश से आधी से लगतार उनकी समय समय पर पन्नी फट जाती है। उनके पास इतना भी पैसा नहीं कि वो टीन डलवा सके पन्नीों के सहारे त्रिपाल के सहारे अपना गुजर बसर कर रहे हैं। दो छोटे बच्चे भी देखने को मिल रहे हैं और महिला किस तरहां से चूले पर खाना बनाती में नजर आ रही है। काफी गरीब और परिशान नजर आ रहे हैं लोग इसके बावजूद भी वो चक्कर काट रहे हैं सरकारी योजनाओं के लिए लेकिन उनको योजनाओं नहीं मिल पा रही है। बारिश में रहने को मजबूर है जए एक बाव फिर मौसम में बदला हुआ है बीशट गरीवी वाद अब बारिश का मौसम हो गया है। बारिश देखने को मिल रही है जगा जगा और ऐसे में ये गरीब परिवार बारिश में आधी में इस पन्नी की छट के नीचे रहने को मजबूर है। बारिश में रहने को ये गरीब परिवार मजबूर है और समधाता से जब हमने बात करी तो उनका भी यही कहना है कि ऐसे कई लोग हैं जिनको सरकारी योजनाओ का लाब नहीं मिल पाता है पात्र है लेकिन इन तक योजनाओं नहीं पहुच पाती है। कई न कई अधूरा रह गया है पकी छट का सपना बारिश में आधी तुफान धूप गर्मी में रहने को मजबूर है एक पन्नी की त्रिपाल की छट है तस्वीर में देख सकते हैं आप किस तरह से कच्चा मकान बना हुआ है और ये एक जोपड़ी भी नहीं है क्योंकि पात्रों को लाब नहीं मिल पा रहा है सरकारी योजनाओ का और इस पे खंड विकास अधिकारी से भी बात की गई है उन्होंने आश्वासन दिया है लहीं सवाल ही उड़ता है कि जब सरकार का योजनाय चला रही है तो आखिर इनका लाब पात्रों तक क्यों नहीं पहुँ पहुँच पाता कैसे नहीं पहुँच पाता आखिर वो कौन लोग है जिनकी वजह से पात्रों तक ये लाब नहीं पहुँच पाते हैं और ऐसे अधिकारियों के उपर क्या सकत कारिवाई होनी चाहिए या नहीं इस खबर पर मैंसे समध आता अजे जुड़ चुके हराय ब जो थे सब्सक्राइब करना जाए जाए जो है यह जो फो नहीं बिला यह जाए और इस मामले में जाए जाए जो अगर इनका फात्रों नाम है तो फिर किस नमबर पर है और क्यों नहीं मिला यह देखना है अब उसके बाद अगर नहीं भी है तो तदकाल से उसका फीडिंग करवाया जाएगा जब भी इसका वो फुलेगा जो आवास मिलेगा ऐसे कई और भी बात रहूंगे जिन्हें जानकारी तो है सरकारी यूजना के बारे में लेकिन उनके सुनवाई नहीं होती है तो किया है ऐसे लोगों की भी सुची बनाई जाएगी और जल्द से जल्द आवास दिलाया जाएगा अजै जिन कर्मचारी यो की वज़ह से पात्रों तक ये लाब नहीं पहुचपाता है जिनकी लापरवाही देखने को मिल रही है उनके ओपर क्या कुछ कारेवाई होनी चाहिए। दिल्ली में गाजियबाद सीमप पर 60 शुराब की दुकानों पर दी जा रही भारी छूट जल्दी समापत होगी अधिकारियों का कहना है कि इससे गाजियबाद अनॉटा में दिल्ली से शुराब की तसकरी की संभाव न बढ़ गई है दोनों चलों में शराब की विक्री भी घट गई है दिल्ली में शराब पर 50 शुराब की चूट दी जा रही है इसी कड़ी में आपकारी विभाग ने गाजियबाद में चेकिंग अभियान चलाया गाजियबाद के सभी बॉर्डर पर अपकारी विभाग द्वारा हर एक व्यक्ति की चेकिंग की गई है जिसमें काफी तादाद में लोगों के पास शुराब की बोतले मिली है इसमें साथ लोगों को गिरफतार किया गया है साथ ही ऐसे पांच वाहन बरामत किये गए हैं जिसमें शुराब की बोतले भर कर गाजियबाद की सीवा में तसकरी के लिए लाई ज़ा रही थी अब कितने की? एन वे लिए फाहन पर गांक पक्रादी बीज़ा है खेंद है जो पकडताथ वाहां है थी गाड़ित की जा रहे हैं वो में फिखेंफ अर्ड़ कार्च वक्ता आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार